वेलो स्टोंस, वेल्कम तो अलो फ्यू और इंडिया लार्जेस्स ओनलाइन लाइन लाइन फ्लेट फ्लेट रॉम डड़ेजन अकैडवी और आज आप सभी बच्चों साथ जरूतरों में एक बहुत ही इंपॉर्टन सेशन के साथ जिसके जरूत साथ आज हर किसी बच्चे को है और साथ यह जरूत साथ पैरेंट्स को भी है क्योंकि बच्चा मेरा कैसे पढ़े सरे अब कुछ बता दिजा ना कि बच्चा पढ़ने लग जाए तो इन सब चीजों के बात करने जारा हूं है कि आप किस तरीके से पढ़ाई करें कैसे आपको पढ़ना चाहिए तिक है कि इतने तरीके साथ कैसे माइनिस करें कि अभी आपका जो एज है उस एज में डिस्ट्रेक्शन के बहुत सारे सोर्स हैं आप अपना एम जरूर डिसाइड करते हैं कि जिन्दिगी में एक करना है तिक है अगर बच्चों आपने साइन्स लिया तो आपने बच्चों पक्का सो आप अब बच्चों से पहले से पहले हैं कि आप अपने एक्जामनेशन को क्राक करने के लिए जो सकते हैं इंडिया के लार्जसाथ और लानिन लाणि आपको कई सारे वह बेनेफिट्स प्रोवाइब करता है मेरे बच्छों जो साइध ही कोई offline या कोई online learning प्रेटफर्म को प्रोवाइब करता हूँ ठीक है यहाँ पर जो benefits आपको दिये जाते हैं ठीक है वह benefits पहले बात तो बहुत reliable amount पर होता चलिए इन सब के बारे में details में बा पढ़ाता रहों बच्छों अब मैं बात करूँगा on academy subscription के वह benefits जो आपके exam को किला करने ले बहुत important है पहले benefits बच्छों यहाँ पर आपके पास daily live classes का option होता है हर दिन आपकी class यहाँ पर live आपको मिलती है और इस live classes के दौरान आप अपने educators से अपने doubts पूछ सकते है ongoing class के द तो generally offline classes में बच्चे हमेशा hesitate होते हैं पूछने में कि मैं doubt पूछोंगा मा की बच्चे क्या सोचेंगे लेकिन ऐसा यहाँ पर नहीं यहाँ पर क्या बच्छों कि जब आप class ले रहोते हैं तो आपके सामने बस आप ठीक है और आपकी screen होती है और जो भी doubt आपके one में आता ह at a time उस doubt का या तो image आप सेंड कर सकते हैं या उस doubt को आप टाइब करके भी सकते हैं एजुकेटर at a time उस doubt को देखता है बच्चों और उसको देखते ही आपको reply करेगा कि यह doubt है आपको इस तरीके साब इसको solve कर पाएगी तो यह जो daily live classes है बच्चों यह online class जो है वो आपके पास regular basis पे आपके performance को evaluate करने के लिए regular basis पे आपका यहाँ पर live test और regular basis पे आपका यहाँ पर quiz होता है और regular basis पे live test और regular basis पे जो quiz होता है वो आपके performance को और भी ज़्यादा बस्ट करता है यहाँ पर जो course आपको मिलता है वो complete आपका एक structure course होता है एक pre-planned course होता है ठीका आपक किस तरीके से कैसे कैसे complete हुए फिक यह बहुत बएनेफीटर वेठा जिससे आपका exam क्राप करने बहुत ज़्याद को help मिलेगा unlimited times आपके पास access करने का आपके option होता है बच्छो unlimited access मतब यह है कि single subscription के थूँ जितनी भी times आप किसी video को देखना चाहते है वो आप unlimited time देख सकते में जो कभी भी पढ़ते वे कभी भी आपको doubt आता है जो offline classes नहीं मिल पाता है आपको कि at a time आपको कोई doubt कि लिए कर दे at a time आपका teacher नहीं मिलेगा आपको कि वही इस time doubt आये जिस time आप पढ़ो के इस time आपको doubt आगा यहान रखेगा जिस time teacher पढ़ा रहा है इस time कम doubt आता है माने पास जब हम खुद से पढ़ने बैठते हैं तो वहां पे doubt माने पास सबसे जादा आता है बच्चो और उस time पे अगर मेरा doubt कोई clear करने के लिए बैठ चाहिए और मेरा unacademy को लेगर बोलोगा को unacademy आपके लिए गाम करता है तो यहाँ पर देखो मेरे बच्चे बहुत बड़ा benefit आप बच्चों को मिलता है free life classes को मिलती है यहाँ पर ठीक है यहाँ पर आप इंट्राक्ट होते हैं इंडिया के various top educators के साथ किसी particular एक subject पे अब इस minimum 20 to 30 top educators available होते हैं और सभी top educators की classes को enroll कर सकते हो यह बहुत बड़ा benefit है कि आपको ऐसा नहीं है कि category wise educated को category वाला amount पे करना है ऐसा नहीं है बच्चों तीक है यह platform आप बताईए इस platform को अगर आप देखें तो यह यार मेरी तो इससे एक emotional attachment है कि यार इस platform पे ऐसा नहीं ह कि top 1 educator के लिए बच्चों को जाता पैसे देना है ठीक है आप एक hospital जाओगे तो भई इस hospital में यह टॉक्तर इतना साल का experience पैसा देना पो ठीक है तो यहां पर ऐसा system नहीं है आप इंडिया को जो top educators भी है और इंडिया को top 25 educators भी है ठीक है तो on the respect of position ठीक है आपका जो fees है आप जो subscription है वो independent है आपका subscription जो है पूरी तरीक साथ independent हो किसी भी teacher की class को लेने के लिए बहुत परा benefit है बच्चों इतने सारे educators होते है तो आपके लिए बहुत ही easy होता है एक अपनी लिए best educator select करना teacher हर को अच्छा पढ़ाता है डिपेंड करता है किसकी frequency आप से माच करती है तो य यहां पर आपको एक comprehensive syllabus मिलता है complete syllabus ठीक है ऐसा नहीं है आपको दो subject मिलता है इसा कोई गायब है ऐसा नहीं होगा बच्चों ठीक है आपको एक complete syllabus आपको मिलता है बच्चों फेजिक्स, chemistry, mathematics, bio and every five subject जो आपके लिए important है आपके class 11 के लिए आपके class 12 के लिए important है पूरा complete syllabus आप को मिलता है बच्चों करना के आपको इसके लिए बहुत एजी सा step है और यहां पर ज़रूर होता है कि आपको दिमाग से खेलना होता है ठीक है दिमाग से कैसे बिए आपको देखो यहां पर आपके बस options बहुत सारे है पर मंत option पी है 3 मंत का भी option है 6 मंत का भी option है 12 का भी है और आपके बास 24 बनका भी option है अब जो new update आया पेटा उस update में आपका 18 मंत का भी option नितूर्ट हो गया है तो इन सभी option में आप कौंस option select करेंग बेटा तो जो मेरा preference होगा जहां मैं आप बच्चों को बोलूँगा कि भी जितने लॉंगर टाइम के लिए आप जूडएंगे अन्य के साथ आप जितने लॉंगर टाइम के लिए जूडएंगे बच्चों उतने ही जादा आपको बेन बहुत ज़्यादा रिलाइबल है ठीक है ऑफ लाइन इंस्टूट जाने में जितना किराय भर देते हो तिक पूरे साल में उतने में आप घर बैठे पूरे पांट सब्सक्राइब पढ़ देते हैं तिक घर बैठे बहुत बड़ी बात है घर बैठे पढ़ों तीक है तो एक अपने टाइन के साथ अनके साथ आपको इतने सारे एजुकेटर साना कि आपके इड़ा अपने ही जी जादा अबी लाइबल होते हैं किसी अधी अरक दétब के लिए का आपको discount मिलता है और इस 10 पर के discount के साथ आपकछ amount है वह अटाइम और भी रदा रिडियूस हो जाता है तो आप जॉइन कर सकते हैं अनेकार्मी टु क्लास 11 रेंट 12 examination और एनी अधर examination किसी भी exam के लिए अनेकार्मी के पास pattern जो है उस exam को क्राक करने के लिए अनेकार्मी अभी के टाइम पर इंडिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है सबसे बड़ा online education हाब है तो चलो बड़ा आज के session में सभी बच्चों का comment हो आज की ग्लास में को पढ़ाऊंगा नहीं भी पर दो जाता हो जाता उम्हें तो यह चीज ना तुम बहुत कुछ जरूरी ग्यान आपको बच्चों बर जरूर ना ठीक है वह सारे ग्यान आप बच्चों से बच्छे का होता है? कि एक तो पहले तो गूरूप तक शुछ मैं बच्र में देखा है तो फूरूप में भूला लेता हूँ करा ससे आपने दोस्तों को दोस्तों तो दोस्तों भाषता हूँ आधा टेम तो कुरकुड़े और नमकीन खाने में चला जाता है ठीक है और दूसरी बत क्या होता है कि अगर आप गुरूप में बैठके पढ़ते हैं तो पता है क्या होता है ठीक हो हर किसी की अपनी एक capability है आप chemistry में एक word पढ़े हूँगे threshold frequency threshold frequency बता है एक minimum energy जो एक electron को metal के surface तक लाने में लगता है और यह जो threshold frequency बच्छे वो हर किसी के लिए अलग-अलग है यह जो threshold frequency वो हर किसी metal का अलग-अलग है सबको अलग-अलग energy की requirement होती है एक electron को metal के surface तक लाने में तो बच्चे सब यह है कि जितनी तुम्हारे चार अलग तुमने group study आप कर रहे हैं तो group study में क्या होता बच्चे कि हर बच्चे की हर बच्चे के अपनी capability है ठीक है और group study में इसा तो नहीं है न कि कोई 4 गंटे बढ़ा है जो तुम 10 गंटे बढ़ोगे बैस सबने एक साथ copy बंद कर रहा है सबने एक साथ copy खुड़े है और reason यहां पर drawback क्या हुआ कि उस group में कोई एक बच्चा था जो 4 गंटे पढ़के ही efficient work कर सकता था और तुम्हें जरुती 10 गं इसके बढ़ाबेक है तो ग्रूप सबस्के अपनी है और ग्रूप में पढ़ने में क्या होता है बैटा कि सब जो है पढ़ना एक साथ copy खूलेंगे एक साथ बंद करेंगे हर बच्चा चार गंडे बैठके बढ़ने हर बच्चा चार गंडे के लिए capable नहीं है efficient work के लिए हर बच्चे की अपनी capability है तो मैं आपको सबसे पहले prefer करूंगा कि आप जितना जादा हो सके आप कुर्सिस कीजिए self पढ़ने का ठीक है एक single chair ठीक है एक single chair और एक single बंदा ठीक है वही बैठेगा ठीक है एक कुर्सी होनी छे एक कुर्सी मतलब कि कई सारे एक रूम में आप दस कुर्सी विठा दोगे विठा तो बढ़ी दिख्यत होएगी ठीक है तो समझे वाद को ध्यान से तो आप कोशिस किजिए focus on the self अगी ठीक है आपके लिए single classroom हो बच्चों ठीक है single आप बंदे बैठे हुए बस आप बैठके पढ़ाई कर रहे हैं आप डिसाइड करेंगे अब इसके भी एक disadvantage आ जाते है self study में क्या होता है मेरे बच्चों कि हम बैठके पढ़ाई कर रहे हैं मुझे कोई doubt नहीं आया मुझे doubt आगे मेरे पास तीक है मुझे नहीं आ रहा है आप ये बास समझलो की अनेकाड़नी आपको self study पे focus करने के लिए अपरोच कर रहा है और हर पैरेंट्स के चाहता है आज के टाइब में हर पैरेंट्स चाहता है कि मेरा बेटा एकाम में बैठके पढ़े मेरा बेटा दस बंदों के साथ जाके ना पढ़े ठीक है कहीं ना कहीं देखो आपकी ओमर ऐसी ही है ना ठीक है आपकी ओमर आपकी एज ऐसी है कि जब दस बंदे एक साथ बैठेंगे ना सबका माइंड़सेट अलग अलग है सबका माइंड़सेट अलग है ठीक है किसी के WhatsApp पे message आने लग रहे है तेरी बंदी ये बात कर रही है या ठीक है मुझे मेरी भी करा दे वाई सेटिंग तो यह सारी बाते जो है एस ऐसा है तो इन सबस्क्रीटों में घंट चालब होता है यह जहांता तर जो मेरे बच्छों में घंट में होता है कि डिस्टरेटिशन यार ठीक है तूब ये ले तुम्हारा पास इतने दिट नहीं म तो इस तेडिये में कई बार ऐसा ड्रॉबेक देखने में मिलता है वह अलग डिपन करता है इस बात पर किस क्लास का है मैं मानता हूं जो बंदे आईएस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस तहीं पर बच्चों का जो माइंड सेट होता है वो बार अलग होता है और इस अब नए बच्चे हैं तो आपके अंदर पर आया बोरना चाहते हैं और उस टाइम पर गुरूप कर तो मैं कहता हूं कि मैं इस गुरूप स्टुडी में सक्सेस रेशो की बात करूँगा तो एक परसेंट ही सक्सेस रेशो मेरे नजर में आता है तो आपको इसमें कोई भी अब नए परसेंट बच्चों में से होगा या 99 परसेंट बच्चे इसका डिस एडवांटेस लेकर जाते हैं पर गूरूप स्टुडी जो हमेशा कहीं ना कहीं आपको आपके एस के अपर्डिंग लिए परफेक्ट नहीं है अगर आपका माइंड सेट भी आप ग्रेजुए अब ही क्लास 11 में नहीं होते हैं कि पैरेंट से होगा है या इसा होता है लेकिन कोई मन्न बोल दे ठीके हैं किसी बच्चे को तो वो बहुत ही अनौफिचल में बेगे जाता है वो बड़त वह बालता चलो को फुशनों को सुनाई दिया ना तो जाबा उसको फर्ग नहीं प तुम आपको कहूंगा कि गुरूब स्टेटी कुछ दिन सेल्फ परो ठीक है और सेल्फ परके कुछ अच्छा करना फिर पहुद अच्छी गूरूपिंग बना खूब पाड़ियां करना प्रयूपियां कोई दिक्कत नहीं है और जब पाड़ि करेंगा तो आपको पैरेंट्स तो यह बात करें तो किताबों का बंडार जो थोड़ा कम कर दो किताबों का बंडार का बंडार जो बंडार को कोषित Coron murder तो क्लेक्शन ऑबुक को फूरसा रेडियूस की ज़से उटा है। क्या होता है बच्चों और इस बूक से पहल रहा है कि वहां से भी गैधर कर रहा है कुछ यहां से तूर तूर टीचर को पता है कि दो बूकों के बीच डिफ्रेंशियर करना कि कहां पर बैटर एक्स्वेशन और मुझे क्या चीज कहां से उठाना है तो पिर भी मुझे जब कभी पढ़ना होता है तो मैं कई आर बुकों को देखता हूं बेटर नहीं है, बुकों को भंडार को तो लग कम करो और कुछ लिमीटेड बुक को अच्छे तरीके से फोकस करो, ठीक है, अगर आप 12 में अच्छा स्कोर करना चाहते है, 90 प्लस स्कोर पर जाना चाहते है बच्छों, तो NCIT बुक उठा हो यार, ठीक है, इस NCIT बुक, ठीक है NCIT लो, ठीक है, प्लस आपका ओगया, एक CBSE Previous Year, एक आपका ओगया CBSE Previous Year, इन सब बुकों पर फोकस करो, एक आपका ओगया बटा, CBSE Previous Year, एक आपकी NCIT, एक आपकी ओगया CBSE Previous Year, ठीक है, और एक कोई अजर Maka ले लो, pencil या पढ़्दी, ठीक है, ये आप teams कोई बुक लेड समय बहुत जादा जाएगा सीफों के बहुत कम तो मैं आपको यही कहूँगा कि आप NCIT, CBC, Previous Year और SL या परदीप इन में से आप तीन में से कोई किताब याब रखें और बुक के बंडार को तो आप कम करें आप देखें कि हम इस बुक को खतम कर सकते हैं इसी बुक को पढ़िए ऐसा नहीं कुछ हम इस बुक से पढ़ रहे हैं कुछ हम इस बुक से पढ़ रहे हैं कोश्चन पता चलाएँ आज कुल तो बच्चे बुक के बंडार के साथ वो गूगल भी करने लग जाते हैं बच्चे डाउट लेका आते हैं सर ये कोश्चन बता दीचें मैं बच्चो से पूसता हूँ बटा कहां से लाएँ कोश्चन पता गूगल से लाएँ अरे भाई गूगल से जरो थी नहीं आपको बढ़ने की आपके बस किताब है इतनी है ना कोशिश करें आप ज्यादा डायवर्जन को कोशिश करें और कोशिश करें जिस रहा पर चलें आप कोई तर्निंग पॉंट नहीं हो नहीं है एक बार डिसाइड करने कि फूल देखा गंकि बहुत फेमस एक डायलोग है बोलता है कि जहां पर हम निकल गए न पापा वहां से कोई टर्निंग पॉइंट आप उस रास्ते का नहीं है वही बात है एक बार रास्ता डिसाइड कर लो फिल्सकोर कोई भी आ जाए ठीक है सामने आपके पिता जी क्यों आ जाए आप अपको अपना डारेक्शन ची नहीं कर पिता जी कर लिया तो एक वे डिसाइड कर लो हमें करना क्या है तो फिर उसके सामने कोई भी आ जाए ना ठीक है वह आपके रास्ते को ना बतल सके तो इस बात को समझे तो आपको अपने बुक का भंडार करना है यह बात कर्म होगी पहली बात की गुरूप स्टई थोड़ तो बड़े बाटे गुरूप में मनाओ को दिक्कत नहीं ठीक है लेकिन जो आपकी स्टेडी है वह आप कोशिश करो जितना ज़्याद आप सेल पर सेके जितना सेल पर सेके कभी कभी चले गए चलो भी आज दोसके साथ जाता हूं उसके साथ मैटके पढ़ेंगा वह ठीक है चलता है कभी लेकिन कोशिश करो कि माकसीमम जो वर्क है वह आप सेल बैठके करें दूसरा कलेक्शन और बुक की कलेक्शन को थोड़ा कम करें ठीक है अगर आप ये कम करते हैं तो आप अच्छा स्कूर करेंगी ठीक है पढ़ते हैं आप लेकिन आपको फ्लैन से पढ़ना अपने जिंदगी में उस पर डेपेंड करता है कि उसका सक्सेस कहां लेके जाएगा उसे तो यह आपका सेकेंड पॉन्ट और अपकर फ़रड़ पोईंट पर बच्चों वो ये वो थरड़ पोउन्ट यह कि 11 तोल के बच्चों के लिए खास करके इस प्रॉबलम है कि बच् स्कूल और कोचिंग स्लेवर्स को कैसे बैलन्स करें यह एक पड़ा दुविधा बच्चों को रहता है और मैं बहुत सारे बच्चों को यार यहां पर डगमागाते वे देखा है कई सारे बच्चे तो डगमागा के थोड़ा संभल भी गया और कई बच्चों दगमागाते गि तो कि undoubtedly 10 तक बच्चा चलनमा नों धर पे बैटके पढ़ा, 10 तक स्लेवर्स बहुत कम होता है, class 11 में अचानक आकर स्लेवर्स बहुत जएदा वास्ट हो जाता है, बच्चा स्कूल में कुछ और चलता है, कोचिंग में कुछ और चल रहा होता है, बच्चा सो से क्या करूं मैं है, इस्कूल के यूटी में नम्हें खराब आते हैं, घरवाले सुना देते हैं, ठीके, कोचिंग में मार्क्स खराब आते हैं, फिर भी घरवाले सुना देते हैं, ठीक है। वहाँ टीचर अलग सुनाते हैं, ठीक है। यहाँ इस्कूल में लग सुनाते हैं। तो देखो मेरे बच्छे आपको मैं सिंपल पार बता हूँ। अगर आप स्कूल और कोचिंग के स्लेवर्स दोनों को चाहते हैं, बार पेरलल चलाओ। जब फॉसिल whether?」 कभी भी वह सिब नहीं है इसकूल में चुतियां जाता है है कोची में जाता ओक कीसे चल आँ वीडियो चील रही होती इया दोनों को एक साथ कैसे चनाओ, ठीक है, कई सारे वीडियो, कई सारे, कई सारे कमेंट्स, कई सारे मेसेज, हर क्लास में बच्चे मुझसे पूछते हैं, तो लो अच्छे यही कहता हूँ बैठा कि, देखो, इस स्कूल और अनेकैडमी, दोनों में से एक चिचुल लो, इस इस स्कूल अलग जगा पर है और अनेकैडमी अलग जगा पर है, इस स्कूल बसको डिगरी देगा, अनेकैडमी उस डिगरी पे आपका एक बहतर चाप छोड़के जो जिन्दगी बढ़ के लिए होगा, तो आपको इस में से सोच लो क्या करना है, तो दोनों को चलाना इस स्कूल से हम जाके क्या बोलते हैं, सस्कूल में ऐसी अरकति है, तो प्यार से काम चलाना है, जैसे चलाना है, नंबर काम आए, चलो कोई दिकत नहीं है, फोकस काहा है, तो 12 के बोड के आपको जो मेरा कॉमडिशन उस पे फोकस है, इस स्कूल का डिगरी मूझे एक पनी में इन्वाल्मेंट जो है, वो मेरा एक अच्छा कोचिंग कंटेंट जो आनकेडमो कंटेंट प्रोवाइट कर रहा है मेरे बच्छों, उस कंटेंट पे जो पकर हो गया आपकी, वो आपको आगे जाकर कॉमडिशन एक्जाम के लियर करवाएगा बच्छों, और उस आपका स्कूल का रिजर्ट करता है कि अच्छा रिपोर्ट काड़ाएगा तो मैडम बोलेगी ममी को कि यूर रवर्ड इस वेरी गूड ठीक है और आप बहुत खूश हो जाएगा फिर ममी जो है लंच कराके फिर घर्म लेके जाएगा आपको तो यह वाला कानी नहीं है यह पर ठीक है आप 6-7 क्लास में नहीं है आप एक ऐसी क्लास में वह 11-12 एक ऐसा क्लास है बेटा जो आगे के जिंदिगी का एक डिसाइडिंग फेक्टर है यहां पर आपका एक एक डिसीजन आपके लाइफ के लिए बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है आपको यहां पर फोर एक इसपे करना लिक इन और अगर सुखर नंट वह रहा है तो सीक यह कारआ है तो यह प्रॉलम हाती है लेकिन आपको अगर चार टारन कर रहे हो न तो कोचिंग में भी तो रैंकिंग आ रही होगी, वो दिखाऊ ना अपने पैरेंट्स को, कि देखो पापा मेरे कोचिंग में ये रैंक आया, मैं इसी के लिए पढ़ाई कर रहा हूँ, तो देखो एक्सक्यूस देने वाले जो बच्छे हैं न, ठीक है, वो तो फज़ लेकिन जिसको जिन्दकी में कुछ करना है, ठीक है, वो अपना रास्ता निकाल लेगा, जो इसको पैरेंट्स नांट भी रहने हैं सीस के लिए, तो आप उससे दिखा सकते हैं, देखें मेरा बबाद कोचिं में कितनी अच्छी रहें का रही है, मैं स्कूल के स्लेबर से कॉ इसकेंड भी बहुत डेड़न होता है, थर्ड जो है, वो भी डेड़न होता है, कि आपको इन तोनों में कन्फूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है, दोनों में अलग-लग इंपॉर्टेंस है, अनकाडमी आपको बस दिखरी में एक बहतर छाप छोड़के जाता है आपके आपके पैरेंट्स ने सोचाओगा, मेरे बच्चे ने साइंस लिया है, तो ये कराना है बच्चे से, तो इस पर ध्यान दो, चौथी जो चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टें और सबसे ज्यादा आज के टाइम में बहुत ही बड़ा फेक्टर सा बच्चों के लिए, वो है सोचल नेटवर्किंग साइट, बड़ा ही, ये बहुत वाइल हो रहा है, तीक है, मैंने आज तक जिन्दगी में, मैं इसी उसको हमेशा अच्छा मानता हूँ अपने लिए, कास मेरे, मैं जब पढ़ाई कर रहा था, तो उस टाइम फेस्बुक वाट्स अप नहीं था, ठीक कि इसके क्या एड्वांटेज्स, क्या डिस्वंट, परागराप लिख दिया, आपने गूगल किया और पहुंसे परागराप लिख करके बस, टीचर को सुना दिया, ठीक है, बच्छों सिखाई जाता है, 6-7 में बच्छों को बोला जाता है, टीचर बोलते हैं कि बेटा, त बातों को भूलते गया, और इतना मतलब की विलीन हो गया इस जगह पर, कि आप भूल गए कि मुझे जंदगी में करना भी गया है, तो सोसल नेटवर्किंग साहिं, ठीक है, इसमें जितनी बीचे जाती है, आप जितनी चे यूज़ करते हैं, फेस्बूक, वाटसब, इंस् तो मतलब की उस यूद को खराब कर रहा है, मतलब की जो एफिशेंसी है उसकी, वो कही नहीं खतम हो रही है, और आप अगर विरोजगार हो गया, तो कोई बड़ी बात नहीं आपके लिए, ठीक है, अगर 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 देस में आज के देस में ही चलना है, अगर आप आप अगर विरोजगार है, तो कही ना कही उसमें, मैं मामता हूँ कि जो गवर्मेंट होती है, उसका कही ना कही फैक्टर होता है, लेकिन ये फैक्टर जो 90% फैक्टर उसमें आप भी है, अगर विरोजगार है कही ना कही तो कही ना कही आपने अपना जो टाइम है, जो व मेंसे भी लगे हुए तुम नहीं खाया। थीक तुम नहीं खाओगे, तुम नहीं खाओगे, तुम कैसे खालू ना यह सब छीजें, जो अब आज कल मीम्स भाइड और निब दूग से भी शेश हो एक तो उन सब चीजों को फोड़ो यार, चीए कि मैं अपने दिन का इतना फ्रेक्शन इस पे दूंगा ठीक है और वो फ्रेक्शन बस ऐसा एक इंटर्टेन्मेंट फ्रेक्शन होना चीए एक इंटर्टेन्मेंट फ्रेक्शन होना चीए इंटर्टेन्मेंट के लिए बना है तो उसको इंटर्टेन्मेंट फ्रेक्शन आज मैंने वीडियो देख लिया आज मैं अपने फॉन से वाट सब्सक्राइब करता है तो वह कनेक्शन भी जरूरी है लेकिन वह कितना हेल्दी होगा यह इस बात पर डिपेंड करेगा कि तुमने अपने पास्ट में कितना सोसल साइट यूज किया है तो कोशिश करो बच्चे इन सब चीज़ों को खतम किसी को नहीं करें मैं यह नहीं बोलना कि आप वो यूज मत करो यूज करो लेकिन आपको पता होना ची कियोज से आप आगे जाका जरूर पाहएंगे तो तो अगली क्लास में आप सभी बच्चों से मुलाकात हो के लिए एक और interesting content एक efforts के साथ आप बच्चों के सांथ तो आज का सबस्रें घंधा कि बच्चों को मिलते होई अगली क्लास में